और मेरा जो लड़का लोग है मैं इन लोगों को तो पहले वही समझाता हूँ भाई फाइनेंशियली भी स्ट्रांग होना चाहिए।
या या
नहीं तो मेडल लेते जाओगे लेते जाओगे लास्ट में देखोगे मम्मी पापा को जो खाना खिलाना है उसका पैसा नहीं है। ऐसा बॉडी बिल्डिंग मेरे को नहीं चाहिए नमस्ते।
वो मेडल पे नहीं आता है। देखा है कि Kolkata बॉडी बिल्डिंग में बहुत टैलेंटेड है, लेकिन अजीब सी कंट्रोवर्शियल सी पॉलिटिकल चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं यहाँ पे, जिससे या तो कोचेज एक दूसरे को दबाते हैं, Athletes एक दूसरे को दबाते हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
मतलब ग्रोथ जो मुंबई और दिल्ली जैसे शहरों में है, वैसी मैंने Kolkata में नहीं देखी।
सेलिब्रिटीज आप लोग भी हम बंगाल में आ रहे हो तो हम लोग कौन ला रहा है कौन ला रहा है?
कौन ला रहा है? कौन ला रहा है? कौन पैसा खर्च कर रहा है? कौन कॉन्टैक्ट्स बना रहा है?
वही तो हम बोल रहे हैं वही तो हम बोल रहे हैं तो जयंत दा लेके आ रहा है। तो हम लोग सबको सबको दादा को सैल्यूट करना चाहिए। इस बात में भी मैं छोटा किसी को नहीं करना चाहता हूँ सबको हम रिस्पेक्ट बहुत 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 प्राउड तो बहुत ही होते हैं और सबको रिस्पेक्ट करके ये बात बोलता हूँ आप बंगाल ढूंढ लीजिएगा।
लेकिन प्राउड तो होगा आपको अपने आप पर। हाँ, हाँ, हाँ। हम्म।
थर्टी टू एज में इतना Coach Athletes जिसके अंडर है और जिसके अंडर इतना अच्छा अच्छा मेडल है उसको कहीं नहीं मिलेगा करना है।
नहीं।
लेकिन ये इतना अच्छा जयंत दा ने कर, कर रहा है गेम तो हम लोगों सबको बंगाल का जितना सारा एथलीट्स है सबको इकट्ठा होके दादा को सपोर्ट करना चाहिए। और हो रहा है हो रहा है।
Right. All right guys, welcome to All About Fitness Stories. मैं हूं निपुण और HABBIT CLASSIC के लिए आए हैं Kolkata, the city of joy. और I am very very lucky कि आज मुझे यहाँ के वेस्ट बंगाल के उस पूरे एरिया के is one of the most prominent and successful coaches Rabindranath Pramanik से मिलने का मौका मिला। काफ़ी सालों से मैं इनको फेसबुक पे देखता आ रहा हूँ, ये अपने स्टूडेंट्स के लाइव सेशन बहुत करते हैं फेसबुक पे और उनकी पोजिंग प्रैक्टिस कराते हैं वगैरह वगैरह। बट बहुत बहुत हैप्पी होते हैं आपके सेशंस, आप हमेशा मुस्कुराते रहते हैं।
हाँ ऑल टाइम ऑल टाइम अभी भी मेरा
शायद भगवान ने आपको ऐसा फेस ही दिया है that you are always smiling.
आ, पहला बात यह है आप इधर आए हो इसलिए हम लोग बहुत लकी महसूस कर रहे हैं आप लोग इधर आए हो ठीक है।
Thank you, thank you.
और ये जो HABBIT SPORTS FESTIVAL हो रहा है ये हम लोग बहुत दिन से इंतज़ार कर रहा था बहुत एक्साइटेड था। तो लग रहा है कल ब्लास्ट हो जाएगा पूरा ठीक है।
<laughs>
जयंत दा ने जो किया है ना पूरा बंगाल में ये हिस्ट्री हिस्ट्री क्रिएट हो रहा है इससे पहले नहीं हुआ है ऐसा।
I agree, I agree.
तो इसके वजह से अभी भी कल जो गेम होगा इसलिए बहुत एक्साइटेड है हम लोग।
हाँ हाँ हाँ।
और मेरा पूरा टीम भी अभी तीस एथलीट उतर रहा है।
और ये भी पूरी टीम नहीं है,
नहीं ये पूरा टीम नहीं है एक्चुअली देखिए ना ये कैल एक्चुअली इसके पहले बहुत सारा गेम हो गया। एम एच ओलंपिया हो गया मिस्टर इंडिया हो गया तो मेरा लड़का लोग तो मेडल देता ही जाता है। तो ये हर जगह खेलता है हर फेडरेशन में मेरा मेडल है मेरा लड़का लोगों का।
हर जगह खेलते हैं।
तो वो डब्ल्यू एफ अभी वो आई बी बी एफ बोले आपका ये N P C I B B F F W F F जो भी कुछ इधर मतलब जो चलता है अभी फेडरेशन हर फेडरेशन में लड़का लोग जाता है मेडल लेके आता है।
hmm hmm
और ये गेम तो हम लोगों का दिल से है। कैल हाँ हाँ ऑब्वियसली मेरा पूरा बंगाल का है तो ये हम लोगों का इमोशन है HABBIT SPORTS FESTIVAL।
आपका ही है, आपका ही है। हाँ हाँ
तो मेरा टारगेट ये है मेरा लड़का लोगों को मैं ये समझा रहा था देखो प्लेस तो हम लोग बहुत लेके आए मेडल ऑनर बहुत लेके आए लेकिन ये गेम को पार्टिसिपेट करना है।
हाँ
तो जितना सारा थोड़ा थोड़ा तैयारी करके सब लोग उतर रहा है तो तीस Athletes है अभी गेम कल खेलेगा। पूरा टीम तो नहीं है अभी पूरा टीम मतलब टू फिफ्टी Athletes मेरे अंडर है पूरा बंगाल में हर डिस्ट्रिक्ट में है और हर डिस्ट्रिक्ट में चैंपियन लड़का है। ठीक है।
नाइस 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 तो आप एक बात बताओ कि आप उम्र से खुद बहुत ज़्यादा नहीं हो, ऐसा नहीं कि आपको 45 इयर्स के हो, ऐसा कुछ है, you just 32 right?
Thirty two thirty two.
इतनी कम एज में इतनी बड़ी टीम को साथ में कैसे लेके चलते हैं?
मेन देखिए मेरा मेरे को ये है मैं सबसे नीचे बैठ के काम करूँगा। मेरे को सब प्यार करते हैं। बंगाल में मेरा जो लोग सीनियर है Athletes या कोचेस है या जो भी ऑर्गेनाइजर है मेरे को भाई मानता है।
हम्म।
और हर कोचेस का लड़का मेरे को प्यार करता है।
हम्म।
ठीक है इसके बहुत सारा वजह है।
हम्म।
एक्चुअली मैं सबको ऐसे नहीं बोलता हूँ जो मैं Coach हूँ Coach हूँ ये मैं मेरे को अच्छा नहीं लगता है।
वही जाननी है मुझे।
मैं एक अच्छा बंदा हूँ आपका दादा हूँ भाई हूँ ऐसे चलता हूँ मैं।
हम्म।
तो इसीलिए आज तक मेरे पास से लड़का जो बहुत सारा ऐसा होता है बहुत कोचेस की मैं किसी को छोटा नहीं कर रहा हूँ।
हम्म हम्म।
ऐसा होता है बहुत सारा एथलीट आता है चला जाता है आता है चला जाता है। तो मेरा करियर में आज तक मैक्सिमम आठ साल के करियर में तीन या चार ये मेरा बहुत प्लस पॉइंट है।
बस। बस।
ये सबको पता है ये लोग सब छोटे जब छोटे से था तब से मेरे साथ जुड़ा है बहुत सारे Athletes हैं।
तो हाँ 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 हाँ।
तो यही अच्छा लगता है मेरे को जो जिसका नाम नहीं है जिसको जो पूरा ज़ीरो में रहता है उसको हीरो बनाना मेरे को अच्छा लगता है।
नाइस नाइस तो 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 Athletes का भी ये है कि मुझे काफ़ी बार ऐसा लगता है कि कोचेस को क्रेडिट नहीं मिलता क्योंकि स्टेज पे it's like movie में हीरो हीरोइन को सबसे ज़्यादा क्रेडिट मिलता है राइट?
ठीक है उसमें अलग मज़ा है। हम्म। हम्म। हम्म।
जो प्लेबैक सिंगर है, डायरेक्टर प्रोड्यूसर उनको इतना नहीं मिलता है क्योंकि वो फ्रंट में नहीं होता है। ऐसे ही एथलीट को सबसे ज़्यादा फेम मिलता है, जो डायरेक्टर पीछे बैठा है यानी Coach, वो पीछे ही रह जाता है।
हम्म। देखिए सर ये एथलीट एथलीट लोगों को भी सोचना चाहिए जो सर मेरे लिए क्या कर रहे हैं।
हम्म।
मेरा जो सर है विनय पांडे रेलवे का हाँ ठीक है विनय सर तो मेरे को इतना अच्छा नॉलेज दिया है अभी भी हर प्रॉब्लम।
Of course I know Vinay.
तो मैं आज तक मेरा सर का नाम लिखता हूँ मेरा ऑफ सीजन हो या सीजन हो मैं भी कम्पीट करता हूँ लेकिन लड़का लोगों की वजह से नहीं हो रहा है फिर खेलेंगे हम। तो जो भी हर फोटो हर जगह में हम मेरा सर का Coach का नाम लिखते क्यों लिखते हैं?
Coach का नाम लिखते हैं।
ऐसा कुछ पैसा तो नहीं दे रहे भाई सर को रिस्पेक्ट कर रहे हैं और क्या?
बस वो ग्रैटिट्यूड है, उन्होंने कुछ दिया है तो हम रिस्पेक्ट में वापस दे रहे हैं।
हाँ। बहुत कुछ दिया मेरे को इतना अच्छा टीम है मेरा तो मेरा सर का जो नॉलेज है उसी से तो हम कर रहे हैं ना।
हम्म। लेकिन आज के Athletes में थोड़ा प्रॉब्लम मुझे लगता है पेशेंस का, है ना?
हाँ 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 हम्म।
तो वो या तो बहुत जल्दी स्विच करते हैं कि वो देखते हैं कि उसको इतना अच्छा रिजल्ट तीन महीने मिला, छः महीने में मिला, मेरे को नहीं मिल रहा तो शायद Coach में कमी है, मैं शिफ्ट कर लेता हूँ।
हम्म। हाँ।
या बाद में कहीं चल जाते हैं तो क्रेडिट नहीं देते हैं।
ऐसा एक स्टोरी मैं बताऊँ दो दिन पहले ही मेरे को एक बंदा कॉल किया तो वो एक Coach के पास है।
प्लीज़।
मैं बोला आपका प्रॉब्लम क्या हो रहा है? आप सर से बात कीजिए।
तो आप सर से डिटेल्स में बात करिए, प्रॉब्लम तब आपका सॉल्व होगा।
हम्म।
अब नॉर्मली छोटा मोटा चीज़ लेके मेरे को बोल रहा था ये नहीं हो रहा वो नहीं, तो आपके पास मैं जान, तो आप मेरे पास भी आओगे, ऐसा प्रॉब्लम आपका फिर हो जाएगा।
या या
पहले बैठ के डिस्कशन चलाओ।
राइट
जो लोग अभी Coach है सबका नॉलेज है, नॉर्मली कोई तो नहीं बैठ रहा है ना।
राइट
तो वैसे हम जब तक डिस्कस नहीं करेंगे ना डिटेल्स में कैसे होगा।
Solution नहीं आएगा।
ये इन लोगों से तो मेरा जितना सारा स्टूडेंट्स है बहुत डांटता भी हूँ एकदम फ्रैंकली, ऐसा मतलब रिलेशन है हम लोगों का, वो तो आप मेरा स्टूडेंट लोगों से पूछ लें आपको पता चल जाएगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऐसे Coach को ऐसे भी होना चाहिए, एथलीट को भी ऐसे होना चाहिए, खुल के बात करना चाहिए, ठीक है।
हाँ। सही बात है।
बॉडी बिल्डिंग, और मैं सोचता हूँ देखिए सर, बॉडी बिल्डिंग हम लोगों का लाइफ के एक छोटा पार्ट है, और मैं देखता हूँ मेरा एथलीट को ये भी बोलता हूँ आपका बिहेवियर ठीक होना चाहिए, आपको रिस्पेक्ट, सबको रिस्पेक्ट करो, जो लोग तुमको छोटा मोटा जो भी स्पॉन्सर दे रहे हैं सबको याद रखो, तब जाके तुम ऊपर जा पाओगे।
Right.
ये बात एथलीट लोगों को बहुत दिमाग में रखना चाहिए। जो लोग छोटा या बड़ा जो भी कुछ करे, लेकिन उस टाइम ना कंपटीशन का टाइम है दादा, मैं खुद एथलीट हूँ, उस टाइम बीस हज़ार रुपया ना हम लोग तो हर साल खर्चा कर देते पाँच लाख छः लाख आठ लाख, लेकिन कंपटीशन का टाइम में इसका रजिस्ट्रेशन, अभी तो जो जैसे गेम ग्लैमरस गेम हो रहा है, तो ये सब गेम पार्टिसिपेट करने के लिए आपका फ्लाइट का खर्चा ये हो वो, तो उस टाइम वो पैसा बहुत मतलब प्रॉब्लम हो जाता है।
राइट I agree I agree
तो तो मेरा हिसाब है जो मैं इन लोगों को यही समझाता हूँ मेरे एथलीट को, जो भाई जो जितना सपोर्ट कर रहे हैं ना उसको थोड़ा तो एक बार मेंशन करो, उसका नाम लो,
हम्म। चाहे छोटी सी हेल्प की आई I agree और नियम भी यही है, गीता में भी यही कहा गया है, नियम भी ये है कि अगर आप किसी को, अगर कोई भी आपको देता है तो आप कभी भी वो ज़िंदगी भर नहीं उतार पाओगे।
छोटी सी भी हेल्प हो, यही है सर, और कुछ नहीं। हाँ।
ऐसा नहीं कि किसी ने आपको ज़रूरत के टाइम पांच अंडे खिलाए थे या एक लीटर दूध दिया था या पाँच सौ रुपये दिए थे और आपने पाँच सौ रुपये वापस कर दिए, वो वैल्यू नहीं वापस हो सकती है उसकी।
हम्म। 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 नॉर्मल मेरा जो ये करियर है, मैं फर्स्ट जिसका नाम लेता हूँ वो मेरा गांव का सर, ठीक है, सबको पता है निर्मल खाड़ा बोल के उसका नाम है, तो निर्मल खाड़ा, ठीक है।
अच्छा, क्या नाम है? निर्मल खाड़ा।
तो सर का जो सर मेरे को डंबल उठाना सिखाया, तो पहला क्रेडिट तो उसको होना चाहिए ना। तो मैं तो बॉडी बिल्डिंग को मेरे को कुछ नहीं आता था, मैं नॉर्मली पतला था, थोड़ा एक फिजिक बनाना, पापा बहुत हंसता था मेरे ऊपर, तेरे को कोई पसंद नहीं करेगा, कोई लड़की ये नहीं करेगा वो नहीं करेगा, तो इसीलिए मैं जिम ज्वाइन किया था।
सही बात है। या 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 हम्म। हाँ, अच्छा।
लेकिन बाद में सर मेरे को जब मेरा थोड़ा थोड़ा इम्प्रूवमेंट हो रहा है, सर मेरे को कंपटीशन समझा, ये होता है बॉडी बिल्डिंग, ये होता है, इसमें करियर भी है, सब कुछ है, तब जाके लास्ट में मेरे को इतना अच्छा मेरा गुरुदेव मिल गया, मेरा सर विनय सर, तो बस मेरे मेरा बॉडी बिल्डिंग करियर थोड़ा उतना ज़्यादा अचीवमेंट नहीं ईस्ट इंडिया में मेंस फिजिक में मैं चैंपियन हुआ था।
अच्छा अच्छा।
स्टेट में ओवरऑल चैंपियन हुआ मेंस फिजिक में। लेकिन इच्छा तो है लेकिन मेरा इतना सारा भाई है दादा है अंकल है ठीक है। मेरे अंडर ऐसा है सेवन सोलह से लेके सिक्सटी फाइव एज तक एथलीट है हर किसी का अचीवमेंट है।
हम्म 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 हाँ।
एशिया में भी है लिम्बोदा का ठीक है।
हाँ।
यूनिवर्स में भी है सिक्सटी टू एज है उसका।
हाँ। नाइस।
तो ठीक है तो ऐसे बहुत सारे Athletes हैं। तो इन लोगों को इतना प्यार कर लिया मैंने और मेरा करियर तो मेरा वर्कआउट ही नहीं होता है।
हम्म। आपका हाँ आपका देखो इतने सारे बच्चे हैं आपके है ना?
हम्म हम्म, हम्म।
तो उनका ध्यान रखेंगे और इतना पैशनेटली ध्यान रखेंगे तो।
और और मेन बात है सर देखिए ये मेरा अकेला का बात नहीं है। बस बस मतलब मेरा जो फैमिली है इन लोगों को सबको पता है। मेरा पापा मम्मी मेरा जो लाइफ पार्टनर है ठीक है। जितना सारा एथलीट है कोई डाइट का अभी का आज मेरे घर में रहेगा तो बहुत सारे Athletes सुबह पूरा दिन लोडिंग के लिए जो भी तैयारी करना है सब कर सब करके दे देगा।
हम्म। रियली
एकदम एकदम। इन लोगों को सबको पता है ठीक है। तो ये मेरा मम्मी पापा और मेरा लाइफ पार्टनर को सपोर्ट नहीं होता तो मैं आज ये मुकाम पे नहीं हो पाते।
तो Rabi-da ऐसे तो फ़ायदा भी उठा के चले जाते होंगे बहुत सारे लोग।
आ, सर देखिए मैं तो यही बोलूँगा जो फ़ायदा उठा रहा है देखिए एक टाइम तो उसको पछताना पड़ेगा ठीक है। ये अभी बॉडी बिल्डिंग का करियर में ये हो गया है बहुत सारा कोचेस चेंज करने के बाद ही बहुत उल्टा पुल्टा बोलता है।
हम्म।
मैं ऐसा Coach हूँ मैं मेरा अच्छा एथलीट को भी ना अलग Coach के पास भेजता हूँ। उसका मेरे से मेरे को पता है ना सर का मेरे से उस सर के पास भेजेंगे तो अच्छा होगा। तो मैं यही दिखा ये दिखा दिया बंगाल में।
हम्म।
ठीक है?
हम्म। अच्छी बात है।
तो मेरे पास ये नहीं मेरा दिमाग में ये सोचता है मेरा लड़का लोग कैसे ऊपर जाएगा वो मेरे अंडर रहे या किसी के अंडर रहे मेरे को देखना नहीं है।
उसको ग्रो होना चाहिए हाँ। हाँ। हाँ।
मेरे साथ जो पहले जुड़ा है मैं उसको कैसे ऊपर लेके जाऊंगा
ओके।
वो मेरे को मतलब मेरा दिमाग में घूमता है।
ओके।
तो उसके लिए मेरे को उसको किसी के अंडर देना पड़ेगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं। देखिए ऐसा तो नहीं है मैं भगवान हूँ मैं पूरा अच्छा इंडिया में बेस्ट Coach हूँ ऐसा तो नहीं है।
हम्म।
मेरे मेरे हम लोगों का सीनियर बहुत सारा Coach है इंडिया में ठीक है।
सही बात है।
मैं तो बंगाल लेके पा रहा हूँ पूरा इंडिया में इतना अच्छा अच्छा कोचेस है।
हम्म।
तो मैं देखूंगा तो मेरा ये लड़का को सर के पास भेजेंगे तो अच्छा होगा क्यों नहीं भेजूंगा?
हम्म सही बात है।
तो मैं ये सोचता हूँ और इसीलिए मेरे को बहुत बोलता है आपका ये ठीक नहीं है आप खुद के हाँ ऐसे नहीं हो सकते और नहीं भी मेरे को नहीं होना चाहिए।
कमर्शियल हो जाओ थोड़े। नहीं हो सकते हैं।
आज अफरोज भाई मेरे को जब देखता है मेरे को बोलता है Rabi-da आप तो बंगाल में इतना फेमस हो गया इतना अच्छा एथलीट्स है आपका और क्या चाहिए मेरे को? तो ऐसे ही ऐसे ही रहना चाहिए मेरे को मेरे को ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए देखिए। और बॉडी बिल्डिंग से ऐसे आपको ये हम कैमरा के सामने सच ही बता देते हैं ठीक है। इधर जितना सारा एथलीट है मैं किसी से फीस नहीं लेता।
अच्छा।
ठीक है। तो मेरा एम एच ओलंपिया में नहीं नहीं मम्मी मैं क्या बोला ये तो मेरा गाइड मतलब मेरा जो गार्डियंस है उससे ही तो मेरा ये आया ना।
घर पे तो बड़ी डांट पड़ती होगी आपको।
तो uh, मेरा uh, जो अचीवमेंट है लास्ट टाइम जो एम में गोल्ड मिला था नवाब शेख वो टोटो चलाता था।
Nice
उसको हम लेके आए मुर्शिदाबाद से गाँव से लेके आए इधर। अभी उसको वो mister India senior junior NPC gold ठीक है फ़र्स्ट टाइम फ़र्स्ट अटेम्प्ट में एनपीसी गोल्ड का एमेच्योर में।
nice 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 nice
तो और क्या चाहिए? तो मैं तो दिल से सोचता हूँ और इन लोगों को दिल में लेके ही चलता हूँ।
hmm nice
इसीलिए इतना दिन से मेरे साथ सब जुड़ा है और इतना एज में मैं इस बात में भी मैं छोटा किसी को नहीं करना चाहता हूँ सबको हम रिस्पेक्ट बहुत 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 प्राउड तो बहुत ही होते हैं और सबको रिस्पेक्ट करके ये बात बोलता हूँ आप बंगाल ढूंढ लीजिएगा।
हाँ। लेकिन प्राउड तो होगा आपको अपने आप पर। हाँ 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 हाँ। हम्म।
थर्टी टू एज में इतना Coach Athletes जिसके अंडर है और जिसके अंडर इतना अच्छा अच्छा मेडल है आपको कहीं नहीं मिलेगा।
नहीं मिलेगा।
एकदम आप हिसाब करके हम आपको दिखा देंगे। लेकिन ये बात हम किसी को छोटा करने के नहीं नहीं बोला। एक्चुअली मेरे को भी अच्छा लगता है प्राउड फील होता है। मेरा थर्टी टू एज है।
नहीं जो चीज़ आपने अचीव किया है ना उसके बारे में तारीफ़ करने में कोई वो होना नहीं चाहिए। वैसे तो बाकी आपके स्टूडेंट्स हैं बोलने के लिए वो तो लाइव एग्जाम्पल है आपकी सक्सेस का है ना?
ठीक है। हाँ वो तो है। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि HABBIT CLASSIC Kolkata में हो रहा है लेकिन दूर से मैंने ये देखा है कि Kolkata BODYBUILDING में बहुत टैलेंटेड है लेकिन अजीब सी कंट्रोवर्शियल सी पॉलिटिकल चीज़ें बहुत ज़्यादा होती हैं यहाँ पे जिससे या तो कोचेज एक दूसरे को दबाते हैं Athletes एक दूसरे को दबाते हैं मतलब ग्रोथ जो मुंबई और दिल्ली जैसे शहरों में है वैसी मैंने Kolkata में नहीं देखी है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ऐसे में HABBIT CLASSIC क्या अच्छा रहेगा या कम अच्छा रहेगा क्या लगता है आपको?
देखिए सर आप तो HABBIT CLASSIC जब होगा उसके बाद एथलीट को पता चलेगा जो हम लोग कितना ऊपर आ रहे हैं।
हाँ।
देखिए सर इससे पहले इतना पैसा नहीं मिलता था एथलीट लोगों को। अभी तो हर जगह में हो रहा है। अभी बंगाल में जयंत दा ने जो कर रहा है तो मतलब मेरे को ऐसा लगता है ये दादा तो इधर का नहीं था बॉडी बिल्डिंग लेकिन इतना प्यार कर रहा है अभी एथलीट लोग हर एथलीट मतलब ओनली बॉडी बिल्डिंग नहीं मेरे को पता है पावर लिफ्टिंग वगैरह सब कुछ में।
हाँ। <laughs> हाँ करेक्ट। हम्म। हम्म।
तो देखिए बहुत लोग बहुत कुछ बोलता है लेकिन एथलीट को सोचना पड़ेगा।
हम्म।
मेरे लिए अभी कोई तो फेडरेशन जो मैं किसी फेडरेशन को छोटा नहीं करूँगा लेकिन मेरा हिसाब है किसी को मत रोको भाई उनको छोटा नहीं करना है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये इतना अच्छा जयंत दा ने कर, कर रहा है गेम तो हम लोगों सबको बंगाल का जितना सारा Athletes है सबको इकट्ठा होके दादा को सपोर्ट करना चाहिए। और हो रहा है हो रहा है।
Right right right
देखिए बाद में कि पहले क्या क्या बोला पता नहीं मेरे को। आज मैं जो देखा ठीक है मैक्सिमम 300 Athletes ये कम नहीं है।
yes yes बिल्कुल कम नहीं है।
हम्म तो हाँ हाँ तो तो हम लोग तो सीरियस बोल रहे हैं ये बाद में जयंत दा और अच्छा सोचेगा एथलीट लोगों के लिए और भी।
और वो भी एक रीजनल शो में। हाँ। हम्म। लेकिन परेशान तो हो गए होंगे वो।
देखिए दादा परेशानी
चिक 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 चिक। मैं रोज फेसबुक पे देख रहा हूँ कुछ ना कुछ छपा हुआ है।
नहीं जयंत दा <laughs> देखिए जयंत दा बहुत मन का बहुत साफ है ठीक है और मुँह में बोल देता है तो मतलब डायरेक्ट बोल देता है तो उसको बहुत चीज़ खराब लगा।
हम्म।
हाँ खराब ही है बहुत मैं ये अभी सोशल मीडिया में नहीं बोलना चाहता हूँ बहुत कुछ खराब सब देखा ही होगा आप लोगों ने ये तो ठीक नहीं है ना। एथलीट के अच्छे के लिए ही कर रहा है कर रहा है ना। जो भी देखिए मेरे को देखना है
करेक्ट।
एथलीट को क्या मिल रहा है, क्या स्टेज मिल रहा है।
हम्म।
अभी वो सोशल मीडिया में हम लोग सोच, अभी अब सबको पता है इंस्टा में फ़ेमस होना होता तभी तब तुमको स्पॉन्सर मिलेगा ये।
राइट
तो ये जो गेम हो रहा है वो स्टेज में खड़ा होकर एक फ़ोटो डालेगा, इसका भी तो वैल्यू है।
हम्म। या
वो गेम में उसका कोई मेडल आए या ना आए, इतना अच्छा स्टेज में चल रहा है, ठीक है।
हम्म।
आप लोग इतना अच्छा सेलिब्रिटीज आप लोग भी हम बंगाल में आ रहे हो, तो हम लोग कौन ला रहा है, कौन ला रहा है, वही तो हम बोल रहे हैं, वही तो हम बोल रहे हैं।
कौन ला रहा है? कौन ला रहा है? कौन पैसा खर्च कर रहा है? कौन कॉन्टैक्ट्स बना रहा है?
तो जयंत दा लेके आ रहा है, तो हम लोग सबको सबको दादा को सैल्यूट करना चाहिए, ठीक है।
हम्म। राइट राइट बिल्कुल।
तो और देखिए नेगेटिव हम लोग नहीं बोलते हैं, पॉजिटिव भी चलते हैं ऑल टाइम, और जो गेम होगा तो सक्सेसफुल होगा हैबिट स्पोर्ट्स फेस्टिवल।
आज जब मैं आया था वहाँ वेन्यू पे गया था तो मैं ऑर्गेनाइजर्स का बिल्कुल टाइम नहीं लेता लेकिन मेरे को ऐसा लगता है कि अगर कोई मुझे कहीं बुला रहा है मेरा सबसे पहला मेरा दायित्व है कि मैं जाके ऑर्गेनाइजर्स से मिल के आऊँ है ना?
हम्म हम्म हम्म
वो टाइम दे क्योंकि बहुत डिफ़िकल्ट है बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइज करना बट वो मेरे को पूरा पीछे दिखा के लेके आया।
बहुत बहुत बहुत।
बोला आओ मैं आपको स्टेज दिखाता हूँ then he spend time वो मुझे बहुत अच्छा लगा। एयरपोर्ट पे Rupal Nanda you know Rupal is half Bengali तो और उनका यहाँ पे काफ़ी फैमिली वगैरह है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
तो उन्होंने मेरे को कहा था कि निपुण हम वो और हम साथ ही फ़्लाइट में आए दीपक मैं और रूपल।
हम्म।
तो उन्होंने कहा था कि तुम Kolkata लैंड करोगे ना तुम्हें पता चल जाएगा हॉस्पिटैलिटी क्या होती है मेहमान नवाजी क्या होती है। और वो मुझे यहाँ पे हर जगह नज़र आ रहा है।
नहीं नहीं सर देखिए आप मैं पहले ही बात आपको बोल दिया ना, आप बोल रहे हैं हम लोग लक, मैं लकी हूँ, मेरे सामने Coach रविन्द्रनाथ प्रामाणिक बैठा है, तो मैं मेरे को पहले बोलना चाहिए मैं लकी हूँ, आप लोग इधर दिल्ली से इधर आए हो हैबिट स्पोर्ट्स फेस्टिवल के लिए, क्योंकि मैं भी एक पार्ट हूँ हैबिट स्पोर्ट्स फेस्टिवल का, छोटा पार्ट हूँ लेकिन पार्ट हूँ।
जी जी। बिल्कुल।
तो और क्या, आप लोग इधर आए हो, सक्सेसफुल तो नॉर्मली हो ही रहा है, कल हम देख लेंगे सब कुछ, और जो हो रहा है आपके आंखों के सामने ही होगा।
हम्म। कोई चिंता नहीं वी यहाँ पे आने का मतलब है because we believe है ना?
हम्म हम्म।
नहीं तो शोज़ तो इतने सारे हैं इतने सारे हैं। अभी इस वीकेंड इस संडे को दिल्ली में ही तीन शोज़ हैं सिर्फ़ दिल्ली में तीन शोज़ हैं।
हाँ अभी तो सीरियस बोल रहे हैं हम, जो लोग कर रहे हैं ना सर, मतलब अभी तो एथलीट को पैसा मिल रहा है बहुत, ये सबसे बड़ा बात है, ये देखना पड़ेगा।
राइट राइट
पहले बॉडी बिल्डिंग करते करते उसका करियर खत्म,
हाँ अब तो बन सकता है।
अभी तो बन रहा है ना, अभी तो बन रहा है। तो और और मेरा जो लड़का लोग है, मैं इन लोगों को तो पहले वही समझाता हूँ भाई फाइनेंशियली भी स्ट्रांग होना चाहिए, नहीं तो मेडल लेते जाओगे लेते जाओगे, लास्ट में देखोगे मम्मी पापा को जो खाना खिलाना है उसका पैसा नहीं है।
या या।
ऐसा बॉडी बिल्डिंग मेरे को नहीं चाहिए, नमस्ते।
वो मेडल से नहीं आता है। सही बात है।
तो मैं इन लोगों को एक साल खिलाता हूँ। अभी सुरजीत इस बार एम एच ओलंपिया खेला, उधर उसको डी सी कैटेगरी या सी में सी में उसको फोर्थ प्लेस आया है, बच्चा लड़का है, अभी पहला कंपटीशन था एम एच ओलंपिया।
हम्म।
मैं उसको बोला दो साल के लिए अभी रुको, दो तीन साल के पूरा रुक जा, बहुत अच्छा से मसल मास ऐड करो, एकदम प्रो कार्ड के लिए खेलोगे, मतलब प्रो प्रो।
अच्छा ओके। नहीं अच्छा लॉन्ग टर्म विजन है आपका।
हाँ अब देखिए नॉर्मल बात है, हम लोगों को सबको पता है दादा, हम लोग बॉडी बिल्डिंग में जो यूज़ होता है, थोड़ा हम लोग मतलब लिमिट में रहेगा तो अच्छा है लॉन्ग टर्म जा पाएँगे।
या या।
और मेरा तो सोच यही है हर एथलीट फिफ्टी प्लस भी उसका फिजिक ठीक रखे।
हम्म सही बात है।
मेहनत में ज़्यादा ध्यान मेरा जो सर का मेरा जो विनय सर का जो हर टाइम मेरे को कॉल करके यही समझाता है खुद के लिए मेरे लड़का लोगों के लिए।
हम्म। हाँ।
डाइट ठीक से लो वर्कआउट करो और जितना हो सके नेचुरल डाइट इतना अच्छा लो लॉन्ग टर्म पूरा फ्रेश रहने के फिर जब कंपटीशन होगा तब तुम करो कोई प्रॉब्लम नहीं।
हाँ। कि right right राइट
जैसे ऐसे अच्छा अच्छा एथलीट ऐसे ही करता है नहीं तो इतना साइज़ कैसे होता है?
राइट
<laughs> तो और कोई भी देखते हैं हम लोग फिफ्टी फिफ्टी प्लस भी अच्छा फिजिक लेके आता है।
hmm.
तो ये ही रीज़न है। और जो लोग लगातार चलता है गेम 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 ये वो सब वो तो जल्दी ख़त्म हो जाएगा नॉर्मल बात है।
I agree I agree इस पे एक साइंटिफिक research भी है, मैं आपको अलग से भेजूँगा।
हम्म हम्म
बहुत इलेबोरेट हार्वर्ड की research है, जिसमें ये बताया गया कि आप नेचुरली जवान कैसे रह सकते हैं। उसमें एक बात की गई है कि human growth hormones lead to faster ageing.
हम्म हम्म
दूसरी चीज़, ज़्यादा खाना, हमेशा खाते रहना एक सबसे बड़ा रीज़न है।
हम्म। बहुत ही बहुत ही। ये मैं तो मेरा डाइट मेरा लड़का लोगों का डाइट में क्या क्या पत्ता देता हूँ मैं ठीक है?
हाँ।
मैं मैक्सिमम मिक्स कर देता हूँ आयुर्वेदिक ठीक है?
क्रेजी।
ये वो तो सबको पता है। आपको मैं बांग्ला में ही मेरे को हिंदी में नहीं पता वो किसको क्या बोलता है।
नहीं, आप बांग्ला में बोलो।
बांग्ला तो बोलो।
हाँ बिल्कुल। बोलो बोलो।
तो हल्दी वो तो सुबह सुबह ठीक है?
नहीं नहीं, आप खुल के बांग्ला में बोलो, टेंशन क्या है।
हल्दी अच्छा और तारपर थानकुनी पाता बोल के एक आता है ठीक है?
Okay।
वो आपका स्टोमक के लिए बहुत अच्छा है।
हाँ।
तो वो सुबह सुबह खाना बोलते हैं हम। बहुत सारा मतलब आपका जो क्या बोलते हैं उसको ऐसे बहुत कुछ मतलब हार्ब्स वगैरह ठीक है?
हाँ।
तो मैं तो मेरा लड़का लोगों को हर टाइम खिलाता हूँ ठीक है?
नाइस।
मैं बोलता हूँ भाई नेचुरली जितना हो सके ठीक रहो। देखो हम लोगों को तो यूज़ करना पड़ेगा कुछ नहीं कर पाएँगे लेकिन इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्ट ठीक से रखो प्रोटेक्ट करो बाद में सब धीरे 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 जाओ।
हाँ। Right. I agree I agree.
लिमिटेड में रहो ठीक है? सेफ़ जोन में बॉडी बिल्डिंग करना हम लोगों को।
Okay तो एक और बात बताइए आप कि इतनी सारी आपकी सक्सेस स्टोरीज हैं, फेलियर स्टोरीज भी होंगी, दुख होता होगा या फिर लगता होगा यार मैं क्यों ऐसे पागलपंती कर दी, मेरे को नहीं करना चाहिए था ये काम, wish I didn't do it,
ये ये रखना चाहिए दिमाग। failures बोलते सर देखिए बोलते सर देखिए मेरा गलती मतलब आ, ऐसा तो मैं तो मैं मेरा लाइफ में ये मेरा मम्मी पापा का आशीर्वाद है आप लोगों का सीनियर का आशीर्वाद है आप बहुत दिन से मेरे को सोशल मीडिया में देखते हो तो सर।
या गलती। बिल्कुल।
तो आज तक मेरा फेलियर तो मैं मेरे को ढूंढना पड़ेगा।
ये तो प्रॉब्लम है, फेलियर तो पता होना चाहिए।
सीरियस फेलियर तो मेरा लाइफ में एक फेलियर है मैं नहीं बोलना चाहता हूँ लेकिन उसके बाद से मैं इतना ऊपर आ गया।
बोलिए बोलिए ना, तभी तो तभी तो सीखने वाले सीखेंगे।
बोल देंगे? जब मेरा एज कम था तब एक लड़की से मेरा अफेयर हो गया था तो वो मेरा लाइफ पूरा हेल कर दिया था ठीक है।
हाँ। हाँ। कैसे?
बहुत मतलब बहुत कुछ मतलब जो होता है।
तो उस, उस टाइम के बाद मैं
यू मीन कोर्ट वगैरह वो सब?
हाँ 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 तो तो उसके बाद मैं क्या किया मेरा दिमाग में तब मैं इतना फ़ेमस नहीं था वो 2015 का बात बोल रहे हैं हम तब तो बॉडी बिल्डिंग करता था।
अच्छा, गॉट इट. हाँ। हाँ।
तो जब मैं ऐसे ऐसे बोलता था जब मैं बोलता था चलो मेरे को डाइट लेना है बोले अंडा वंडा खाना मत करो मत खाओ वो पैसा में शॉपिंग करेंगे। ठीक है?
नाइस।
तो ऐसा मतलब थिंकिंग है उसका तो मैं बहुत पीछे पड़ रहा था। यही मेरा फेलियर है। लेकिन आ, मैं गलत ही गलत पर्सन को चूज़ कर लिया था। ये मेरा फेलियर है। लेकिन उस
उसने सक्सेसफुल कैसे बनाया?
उसने तो सक्सेसफुल कैसे वो मैं वही बोल रहा हूँ।
उस गलती ने।
तब से मैं मैं गाँव छोड़ के चलाया हावड़ा ठीक है?
अच्छा।
तो टाउन में आ गया।
हाँ।
तब से मेरा जो गाड़ी चलते ही जा रहा है ऊपर धीरे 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 आ रहा है और मेरा हाँ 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 हाँ।
अच्छा, तो आप उनसे परेशान होके आ गए। आ,
ठीक है। तब से मेरा अभी तो रुका नहीं और मेरा जो लाइफ पार्टनर अभी है वो आ, मतलब और मेरा एक बेटा भी है आ, एक साल का एक साल का नहीं है सॉरी टेंथ मंथ।
हम्म, नाइस नाइस छोटू।
हाँ तो अच्छा बहुत छोटू है वो भी ये भी बारबेल पकड़ के <laughs> तो ठीक है मेरा आ, तो अभी मैं बहुत अच्छा हूँ और मेरा ये पूरा फैमिली है मेरा छोटा फैमिली नहीं है आपको बोल ही दिया मेरा टू फिफ्टी Athletes मतलब पूरा और सबके साथ ऐसे ही मैं जुड़ा रहता हूँ और आप लोग से यही दुआ मांग मतलब अब आप लोग आशीर्वाद कीजिए जो लोग सीनियर हो मेरा मैं ऐसे ही रहूँ।
हाँ। हाँ। हाँ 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 हम्म। तो एक लास्ट चीज पूछूँगा आपसे कि ल- जो नए बॉडी बिल्डर्स आ रहे हैं, स्पेशली बंगाली है ना, टैलेंट बहुत है क्योंकि, है ना, तो उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहते हो कि आप अगर वो आपसे पूछें कि स- मेरे को सक्सेसफुल बॉडी बिल्डर बनना है, अदर देन डाइट पे फोकस करो, वर्कआउट पे फोकस करो, ये वगैरह उसको छोड़ देते हो तो गिवन है, क्या आप एडवाइस देना चाहोगे?
हम्म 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 हम्म। पहले अच्छे एथलीट होने से पहले आपको अच्छा क्या बोलता है अच्छा बिहेवियर आपका इंसान बनना चाहिए।
इंसान बनना पड़ेगा।
और ये बात ही आपको आगे लेके जाएगा। ये छोटा सा चीज़ है लेकिन ठीक है? तो मैं, मैं मेरा खुद का जो रियलाइज़ मैं कर रहा हूँ मेरा पास लेकिन देखिए मेरा बॉडी बिल्डिंग करियर में उतना अचीवमेंट नहीं है। मेरा लड़का लोगों जो है लड़का लोगों के पास जो है फिर भी मेरे को इतना प्यार मिलता है।
हम्म
और आगे जाने के लिए बहुत मतलब बिज़नेस बिज़नेस बोलो या जो भी कुछ सब में तो ऑफ़र आता है मेरे को ग्रो करने का।
हम्म
तो पहले आपको आपका ह्यूमैनिटी ठीक रखना पड़ेगा तब जाके आप बहुत उसके साथ आपका बॉडी बिल्डिंग ऐड हो जाएगा आपका फिजिक वो तो देखिए हर एथलीट अच्छा ही करता है फोकस तो रखता ही है लेकिन ये चीज़ बहुत ज़रूरी है आपको सबके साथ मिल के रहना चाहिए आपको सबको रिस्पेक्ट करना चाहिए। ये जो लोग करेगा वो तो पक्का ऊपर जाएगा।
वो पक्का ऊपर जाएगा क्योंकि वो बॉडी बिल्डिंग तो सेकंड स्टेज है, वो एज अ इंसान ऊपर जाएगा।
एकदम एकदम। हम्म हम्म इंसान एकदम एकदम सर हाँ।
सही बात है।
क्योंकि ऐसा चीज़ देखिए बॉडी तो हर टाइम नहीं रहेगा हर हर टाइम परफॉर्मेंस नहीं रहेगा।
करेक्ट करेक्ट
आज मेरा बॉडी अच्छा है दस साल पहले हम छोड़ देंगे।
हाँ।
लेकिन मैं ऐसा हूँ मैं तो छोड़ दिया गेम मैं तो दो साल छोड़ के एक गेम गेम करता हूँ फिर भी मैं इतना फ़ेमस क्यों हूँ?
हाँ। हम्म।
तो नॉर्मल बात है।
राइट सही बात है सही बात।
तो यही बात है हम लोगों को जो लोग Athletes है मैं एक ही बात बोलूँगा बार बार मैं किसी को छोटा नहीं कर बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ। हर मेरा जितना सारा सीनियर Athletes है मेरे से जो लोग सीनियर कोचेस है तो सबको बहुत रिस्पेक्ट करके ये बोल बोल रहा हूँ। तो पहले हम लोगों को इंसान बनना चाहिए अच्छा इंसान। और कुछ नहीं यही मेन मंत्र है मंत्र है।
I think so beautiful it is very beautifully said कि पहले अच्छे इंसान बनो सब कुछ अच्छा ही होगा फिर है ना?
हम्म हम्म। अच्छा ही होगा वही बात है। मैं मेरा मैं तो बोल ही दिया मेरा इतना सारा लाइफ में प्रॉब्लम था मैं ठीक था इसीलिए मैं ऊपर चला आया।
हाँ। हाँ सही बात है।
और मेरा मैं तो आपको एज तो बोल ही दिया थर्टी टू एज।
और अभी भी आप अकेले ऊपर नहीं जा रहे हैं आप लोगों को खींच के ऊपर लेके जा रहे हैं।
सबको हाँ तो सब सबको खींच के। मैं ऐसा एग्जांपल है और भी आया है उधर अभी वो चला गया करता एथलीट वो अभी क्या कर, क्या करता था? आपका एक छोटा मोटा दुकान में काम करता था अभी वो जिम खोला है।
हम्म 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 नाइस
मैं ऐसे ऐसे लेके आता हूँ टोटो चलाता था उसको ये, ये मिस्टर India एनपीसी चाहे M H Olympia gold तो ऐसे ऐसे एथलीट मेरे पास है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिशियन है उसको हम तैयारी करके वो तो ऐसे ऐसे बहुत सारे एग्जांपल है।
हम्म हम्म।
और एक पार्टिसिपेट करा पहले डाइविंग करता था ठीक है।
अच्छा।
<laughs> ड्राइविंग करता था मीर जॉन। तो उसको इतना अच्छा फिजिक है बहुत अच्छा फिजिक है। कल खेलेगा सेवेंटी के जी में पार्टिसिपेट करेगा।
मिलवाइए आप कल वहीं पे थोड़े छोटे छोटे vlogs करेंगे हम।
एकदम पक्का सर एकदम। तो वो बंदा अभी जिम जिम में ट्रेनिंग करा के ज़्यादा पैसा कमा रहा है खुद का फैमिली हो शादी वादी कर लिया।
हम्म।
तो मेरा गोल ये है एथलीट को मेडल नहीं उसका पूरा लाइफ में आगे लेके जाना है मेरे को मेडल के साथ।
हम्म। सही बात है सही बात है।
यही मेरा मेन टारगेट है इसलिए आज तक मैं प्रोफेशनल नहीं बन पाया ठीक है। कोई प्रॉब्लम नहीं मैं नौकरी करता हूँ मेरा बिज़नेस है और आ, ये सबका आशीर्वाद से मेरा एक अच्छा खासा जिम है मेरे एरिया में वैसा जिम किसी का नहीं है ठीक है।
हाँ और क्या चाहिए?
और क्या चाहिए मेरे को?
और क्या चाहिए? वैसे भी सब यहीं छोड़ के जाना है है ना?
बस। हाँ बस मैं मेरे को मेरा मम्मी पापा को मैं थोड़ा जो खाना पीना वो ठीक से कराऊँगा जितना दिन हम रहेंगे हम लोग तो और मेरे को और मेरा जो फैमिली है बस और इन लोगों को मेरे को ठीक रखना है और मेरे को ऊपर वालों में वाले के कुछ बोलना ही नहीं है यही चाहिए और कुछ नहीं।
राइट राइट सही बात है। Very well said very beautiful I hope बहुत सारे लोगों को बहुत कुछ सीखने के लिए मिले। हमारे यहाँ आने की एक जयंता दा के साथ एक बड़ी कोशिश यही है कि यहाँ के जो गिने चुने अच्छे लोग हैं, बहुत सारे हैं वैसे तो उनमें से हम जितना पॉसिबल है उतने लोगों के साथ कुछ कुछ उनके विचार हम पूरे देश में लोगों के साथ शेयर कर पाएँ तो हमारा पर्पस सॉल्व हो जाएगा।
हम्म। नहीं सर ये देखिए एकदम एकदम सर एकदम सर क्योंकि बंगाल में बहुत टैलेंटेड है ऑर्गेनाइजर का भी टैलेंट है एथलीट का भी है ठीक है और बहुत सारा कोचेस का भी है ठीक है तो आप मेरे को पर्सनली पहचानते थे लेकिन मेरा लड़का एम एच ओलंपिया मेडल लेके आ रहा है लेकिन मेरे को कोई नहीं पहचानता था दिल्ली मुंबई में।
बहुत। सही बात है। सही बात है। हाँ। हाँ।
ऐसे मैं सोशल मीडिया में उतना स्ट्रांग नहीं हूँ।
हाँ हाँ।
तो ऐसे बहुत सारा टैलेंट है बंगाल में Athletes है कोचेस है और जयंत दा की तरह बहुत सारा ऑर्गेनाइजर है ठीक है। इन लोगों को सबके सामने ले माने मतलब ले आना पड़ेगा। और इसीलिए हम हम लोग तो आपको यही बार बार एक ही बात बोल रहे हैं, हम लोग भी लकी आप उधर से इधर आए हो।
Yes. Likewise, thank you so much.
Thank you thank you.
All right. I think it was a good conversation.